अनाया और शनाया दोनों जुड़वा बहनें थीं। बचपन से ही दोनों में बहुत प्यार था। एक दूसरे के साथ रहना, खेलना, हंसना, बातें करना, पढ़ाई भी एक साथ करना, एक जैसे कपड़े पहनना, एक ही जैसा तैयार होना। उन दोनों की जोड़ी को देखकर मोहल्ले और रिश्तेदारी के लोग उनकी बहुत तारीफ करते थे। पर स्कूल में उन दोनों को लेकर थोड़ी सी परेशानी चल रही थी, जिसके लिए उनकी क्लास टीचर उनके पेरेंट्स से बात करना चाहती थी। अनाया, शनाया, कल पेरेंट्स टीचर मीटिंग है, तुम दोनों अपने मम्मी पापा को बोल देना। ओके मैम, हम बोल देंगे। अनाया और शनाया दोनों स्कूल के गेट से बाहर आ जाती हैं। फिर शनाया अनाया से कहती है, अनाया, तुम मम्मी पापा को पेरेंट्स मीटिंग के बारे में बिल्कुल भी मत बताना। मुझे पता है मैम मम्मी पापा से हमारी क्लास अलग करने की बात कहेंगी। अरे हाँ हाँ, तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो, ये तो मैंने सोचा ही नहीं। अगर हम दोनों की क्लास अलग अलग हो गई तो हम दोनों बहनें अलग हो जाएंगी। ठीक है, मैं मम्मी पापा को कुछ भी नहीं कहूँगी और तुम भी मत कहना। अनाया और शनाया अपने मम्मी पापा को टीचर पेरेंट्स मीटिंग के बारे में नहीं बताती हैं, पर एक दिन उनकी क्लास टीचर उनकी मम्मी को मार्केट में मिल जाती हैं और पेरेंट्स मीटिंग की बात करती हैं। तब उनकी मम्मी को सब कुछ पता चलता है कि काफी दिनों से टीचर उनसे मिलना चाह रही थी। आपको पता है, इन दोनों की टीचर आज मुझे मार्केट में मिली थी। वो हमें पेरेंट्स मीटिंग में बुलाना चाहती थी, पर इन दोनों ने इसलिए नहीं बताया था कि इन दोनों की क्लास अलग ना हो जाए। अभी तो दोनों छोटी हैं, बड़े होकर भी इन दोनों ने साथ रहने की जिद की तो। मम्मी, हम दोनों हमेशा साथ रहेंगे। हाँ हाँ मम्मी, हम दोनों हमेशा साथ रहेंगे।
कोई बात नहीं विमला, बच्चियां हैं, बड़ी होकर सब कुछ समझ जाएंगी।
ऐसे ही समय बीतता गया और वक्त के साथ साथ दोनों बहनें बड़ी हो गईं। दोनों के लिए अच्छे घरों के रिश्ते आने लगे। अनाया और शनाया के मम्मी पापा चाहते थे कि दोनों के लिए अच्छा रिश्ता मिल जाए। अनाया एक स्कूल में टीचर थी, जबकि शनाया एक बैंक में नौकरी करती थी। दोनों के लिए अच्छे रिश्ते आ रहे थे, पर अनाया और शनाया दोनों ही हर रिश्ते के लिए मना कर देती थी।
क्या हुआ अनाया, लड़का तो बहुत अच्छा था, फिर तुमने रिश्ते के लिए मना क्यों कर दिया बिटिया?
बस ऐसे ही, वो मुझे अच्छा नहीं लगा।
मैं सब कुछ जानता हूँ, ये तुम दोनों की चाल है, इसलिए तुम दोनों हर रिश्ता मना कर देती हो।
ऐसे कैसे चलेगा जी, आप इन दोनों के लिए रिश्ते लाते रहोगे और ये दोनों हमेशा मना करती रहेंगी। हेलो जी, बोलिए। जी okay, thank you so much, आपने मेरी बहुत बड़ी मदद कर दी। मैं आपसे कल मॉर्निंग में बस स्टॉप पर मिलती हूँ। जी ओके ओके। क्या हुआ अनाया, तुम इतनी खुश क्यों हो गई? किसका फोन था? अरे आज सुबह बस स्टॉप पर मेरा पर्स गिर गया था, मैं जल्दी में थी तो मैंने ध्यान ही नहीं दिया और यहाँ घर आई तो यहाँ ये सब हो गया, तो मैं तुम्हें बताना ही भूल गई। वो मेरा पर्स जिनको मिला है उन्हीं ने कॉल किया था, उनका नाम विहान है, उनको मिल गया है। उन्होंने मेरे कार्ड्स पर मेरा नंबर देख लिया था तो मुझे अभी अभी कॉल किया है। कल सुबह वो मुझे बस स्टॉप पर मिलेंगे तो मैं उनसे ले लूंगी। ये तो बहुत अच्छा हुआ, वरना आजकल के जमाने में ऐसे लोग कहाँ मिलते हैं जो किसी का पर्स लौटा दें। अगले दिन अनाया विहान से मिलती है। विहान उसे पर्स दे देता है। धीरे धीरे दोनों में अच्छी दोस्ती हो जाती है। अनाया को विहान का स्वभाव बहुत अच्छा लगता है। एक दिन विहान ने अनाया से कहा,
अनाया, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मुझे तुम बहुत पसंद हो।
विहान, मैं तुमसे शादी नहीं कर सकती, सॉरी, मुझे माफ करना। हम अच्छे दोस्त बनकर रह सकते हैं पर शादी नहीं।
पर अनाया, कोई तो वजह होगी जिस कारण तुम मना कर रही हो।
विहान, मैं वजह नहीं बता सकती। अच्छा, मुझे देर हो रही है, अब मैं चलती हूँ। अनाया विहान को प्यार तो करती थी, पर वो विहान से भी ज्यादा अपनी बहन शनाया को प्यार करती थी। अनाया विहान से शादी के लिए मना कर देती है और वापस घर आ जाती है। कुछ दिन से अनाया बहुत उदास थी। शनाया भी ये सब देख रही थी। अनाया, तुम मेरे लिए अपने प्यार को क्यों छोड़ रही हो? तुम विहान से शादी के लिए हाँ कर दो। नहीं शनाया, हम दोनों बहनों ने हमेशा साथ रहने का वादा किया था, इसलिए हम अगर शादी करेंगे तो उसी घर में करेंगे जिस घर में जुड़वा भाई होंगे। हम जुड़वा बहनें उसी घर में शादी करके जाएंगे। अपनी बेटियों की बात उनके माता पिता सुन लेते हैं। वो दोनों चिंता में पड़ जाते हैं। अनाया और विहान को मिले कुछ दिन बीत चुके थे। एक दिन अनाया अपने कमरे में उदास बैठी हुई थी कि तभी उसके फोन पर विहान का कॉल आता है। विहान, मैंने तुम्हें मना किया था ना, मैं तुमसे शादी नहीं कर सकती, मेरी कुछ पर्सनल वजह है।
अनाया, मैंने तुम्हें इसलिए फोन किया है कि मैं तुम्हें कुछ बताना चाहता था कि मैं आज अपनी फैमिली के साथ लड़की देखने जा रहा हूँ। लड़की मुझे बहुत पसंद है और मेरी फैमिली भी उसे पसंद करती है।
ओह अच्छा, तुम्हें वो लड़की पसंद है, चलो अच्छी बात है, कॉन्ग्रेचुलेशंस।
ओके बाय, रखता हूँ।
अनाया की आंखों में आंसू आ जाते हैं। तभी उसकी मम्मी उसे आवाज लगाती हैं।
अनाया बेटा, शनाया कब की तैयार हो चुकी है। बुआ जी के घर फंक्शन शुरू हो जाएगा और हम अगर देर से पहुँचेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा।
माँ, मेरा जाना क्या जरूरी है? मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है। अनाया देख यार, पहले ही ये साड़ी बांधकर मैं दुखी हो चुकी हूँ, ऊपर से तू ड्रामे मत कर, जल्दी से तू भी ये साड़ी पहनकर तैयार हो जा। अनाया और शनाया फंक्शन में जाने के लिए तैयार हो चुकी थी कि तभी उनके पापा किसी के साथ घर में एंट्री करते हैं।
आइए आइए भाई साहब, आओ बेटा। और आप सबको घर ढूंढने में कोई परेशानी तो नहीं हुई?
अनाया देखती है कि उसके सामने विहान और उसकी फैमिली खड़ी है, पर विहान के साथ हूबहू उसका हमशक्ल एक और लड़का भी खड़ा था जो बिल्कुल विहान का जुड़वा लग रहा था।
अंकल, ये मेरा जुड़वा भाई विवान है, कल ही लंदन से वापस आया है। अच्छा अच्छा, जिनके बारे में तुमने बताया था। हाँ हाँ हाँ। नमस्ते अंकल। भाई साहब, हमें तो अपने दोनों बेटों के लिए जुड़वा लड़कियां मिल जाएंगी, ये हमने कभी सोचा ही नहीं था।
बिल्कुल जी, दोनों बच्चियां कितनी प्यारी हैं। विहान बेटा, इनमें से अनाया कौन है, मिलवाओ तो।
अब तक अनाया और शनाया कुछ भी नहीं समझ पाई थी। बुआ जी के घर फंक्शन में जाना तो एक बहाना था और विहान ने जो फोन किया था कि वो लड़की देखने जा रहा है, सच तो ये था कि वो लड़की अनाया ही थी। अनाया शनाया के पिता उन्हें सब कुछ बताते हैं। एक दिन अनाया के फोन पर विहान का कॉल आया था। उस समय अनाया वहाँ पर नहीं थी। अनाया के पापा ने विहान का फोन उठा लिया था। तब इस बारे में कि अनाया और शनाया जुड़वा बहनें हैं और वो जुड़वा भाइयों से ही शादी करना चाहती हैं, विहान को इस बारे में पता चला। और चांस की बात ये थी कि विहान और विवान भी जुड़वा भाई थे, पर विहान और विवान ने ऐसा कभी नहीं सोचा था कि वो दोनों जुड़वा बहनों से शादी कर पाएंगे, पर शायद उन दोनों के संजोग ऐसे ही लिखे थे। सब लोग इस रिश्ते से बहुत खुश होते हैं। अनाया और शनाया दोनों बहनें गले मिलती हैं। दोनों की खुशी का ठिकाना ही नहीं था।
एक ही मंडप में अनाया और शनाया दुल्हन बनती हैं और धूमधाम से दोनों जुड़वा बहनों की शादी दो जुड़वा भाइयों से हो जाती है। दूर किसी एक गांव में सोनिया नाम की एक लड़की अपनी बड़ी माँ के साथ रहा करती थी। सोनिया की माँ उसे बचपन में ही छोड़कर चली गई थी। तब से सोनिया अपनी बड़ी माँ के साथ ही रहा करती थी। सोनिया उस घर में पूरे दिन नौकरानी की तरह काम किया करती थी। वहीं दूसरी तरफ उसकी बड़ी माँ की बेटी सायली अपनी सहेलियों के साथ दिन भर मौज मस्ती ही किया करती थी। फिर एक दिन सायली अपनी माँ से बोलती है, मॉम, ब्यूटी पार्लर में एक नई तरह की फेस क्रीम आई है, तुम उसे खरीदने के लिए मुझे पैसे दे दो। माँ, मैं उसे लगाने से और भी खूबसूरत बन जाऊंगी। अरे ठीक है बेटा, ले लो। तुम्हें मेकअप करने के लिए जितने भी पैसे चाहिए तुम मुझसे मांग लिया करो, मैं तुम्हें दे दूंगी। ये बात सुनकर सोनिया अपनी बड़ी माँ से बोलती है, बड़ी माँ, मैं भी ब्यूटी पार्लर में जाना चाहती हूँ और मैं भी मेकअप करवाना चाहती हूँ, मुझे भी कुछ पैसे दे दीजिए बड़ी माँ। अरे तू मेकअप करवा कर क्या करेगी? कोई भी क्रीम तेरे इस मनहूस चेहरे के लिए फीकी पड़ जाएगी। मैं तुझे एक फूटी कौड़ी भी नहीं देने वाली हूँ, मेरा पैसा सब बेकार ही जाएगा। सुन सोनिया, अगर तुझे मेकअप करने का इतना ही शौक लगा है तो तू सोने से पहले मिट्टी लगा लेना, फिर देखना सुबह तेरे चेहरे में कितना निखार आ जाएगा। आई बड़ी मेकअप करने वाली। इस तरह से बोलकर दोनों माँ बेटी सोनिया का मजाक उड़ाने लगती हैं। सोनिया की उस घर में कोई भी चिंता नहीं करता था, बस पूरे दिन काम करवाते थे। इस वजह से सोनिया हमेशा उदास रहा करती थी। फिर सोनिया उदास होकर अपने कमरे में चली जाती है। उस घर में सोनिया एक एक पैसे के लिए तरसती थी। फिर एक दिन सायली की माँ सायली का रिश्ता एक बहुत ही अच्छे और अमीर घर में करवा देती है। सायली बेटा, अब तेरी शादी होने वाली है, इसलिए अब मैं तेरे लिए अच्छे अच्छे और महंगे महंगे गहने बनवाऊंगी। ये बात सुनकर सोनिया अपनी बड़ी माँ से बोलती है, बड़ी माँ, अब दीदी के बाद आप मेरी ही शादी करवाएंगी ना, तो आप दीदी के साथ साथ एक गहना मेरे लिए भी बनवा दीजिए। मेरा गहना पहनने का बहुत मन करता है। बड़ी माँ, एक गहना बनवा दीजिए प्लीज। तुझसे किसने बोला कि मैं तेरी शादी करवाऊंगी? तू पागल हो गई है क्या? तेरी शादी करवाने के लिए हम लोगों के पास कोई पैसे वैसे नहीं है। और वैसे भी तेरी इस छिपकली वाली शक्ल को देखकर कोई लड़का तुझे पसंद ही नहीं करेगा।
तू चुपचाप इस घर में नौकरानी की तरह काम कर, ज्यादा बकबक मत किया कर, वरना हम लोग तुझे अपने घर से निकाल देंगे, समझी तू? अपनी बड़ी माँ और सायली की ये बात सुनकर सोनिया बहुत उदास हो जाती है और वो पार्क में घूमने के लिए चली जाती है। चाची और दीदी कितनी बुरी हैं, उन्हें तो मेरी परवाह ही नहीं है। काश मेरी माँ जिंदा होती, अगर मेरी माँ जिंदा होती तो मेरे साथ ऐसा कुछ नहीं करती। फिर सोनिया उस पार्क में अपनी माँ को याद करके खूब रोती है और भगवान से इस मुसीबत से छुटकारा दिलाने के लिए कहती है। सोनिया भी रो ही रही होती है कि तभी वो देखती है कि कुछ लकड़हारे एक पेड़ को काटने के लिए जा रहे थे। ये देखकर सोनिया उन लकड़हारों के पास जाती है और उनसे बोलती है, रुक जाओ तुम लोग, इस पेड़ को क्यों काट रहे हो? काटना ही है तो तुम सूखे पेड़ को काट लो।
अरे ओ लड़की, चल भाग यहाँ से, तू कौन होती है हमें बोलने वाली?
देखो, इस तरह से हरे भरे पेड़ को काटना अच्छी बात नहीं है। तुम लोग उसे मत काटो, वरना मैं पुलिस को बुला लूंगी।
जा जा लड़की, भाग यहाँ से, हम किसी से नहीं डरते। जा, तुझे जिसे भी बुलाना है बुला कर ले आ।
फिर सोनिया पुलिस को बुलाने के लिए वहाँ से चली जाती है। थोड़ी देर में सोनिया पुलिस के साथ वहाँ पर वापस आती है। पुलिस को देखते ही वो दोनों लकड़हारे डर जाते हैं और वहाँ से भाग जाते हैं। फिर पुलिस वाला सोनिया से बोलता है,
बेटा, आज तुमने बहुत अच्छा काम किया है।
फिर पुलिस वाला सोनिया को धन्यवाद कहकर वहाँ से चला जाता है। फिर सोनिया जैसे ही जाने वाली होती है कि तभी उस पेड़ से एक आवाज आती है,
तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद सोनिया, तुमने मेरी बहुत मदद की है, तुमने मेरी जान बचाई है। तुम एक ईमानदार और एक नेक दिल की लड़की हो, लेकिन तुम इतनी उदास क्यों लग रही हो?
तुमने बिल्कुल सही कहा, मेरी जिंदगी दुख और तकलीफों से भरी पड़ी है। मेरे माता और पिता के गुजर जाने के बाद मेरी बड़ी माँ और बहन मुझे बहुत सताती हैं। मेरे माता और पिता के गुजर जाने के बाद मेरा इस दुनिया में ख्याल रखने वाला कोई नहीं है।
तुम मुझसे अपनी कोई भी एक इच्छा मांग सकती हो, बताओ तुम मुझसे क्या मांगोगी?
मुझे एक लहंगा चाहिए, मेरा लहंगा पहनने का बहुत दिनों से मन करता है। क्या तुम मुझे लहंगा दे सकते हो?
हाँ, मैं तुम्हें दे सकता हूँ। ये लो, ये एक जादुई लहंगा है। तुम इसको पहनने से बहुत ही ज्यादा सुंदर और खूबसूरत दिखने लगोगी।
लेकिन मेरी बड़ी माँ और बहन मुझे बहुत सताती हैं। सोनिया के इतना बोलते ही वो पेड़ एक इंसान के रूप में बदल जाता है। ये देखकर सोनिया हैरान रह जाती है।
सोनिया, मेरा नाम राजकुमार सूर्या है। मैं पड़ोसी राज्य का राजकुमार हूँ। मेरे पैसों के घमंड के कारण मैंने एक ऋषि मुनि का अपमान कर दिया, तो उन्होंने मुझे श्राप दे दिया। तभी से मैं एक पेड़ बन गया हूँ। ऋषि मुनि ने बोला था कि अगर तुम्हारी कोई नेक दिल लड़की मदद करेगी तो तुम्हारा श्राप टूट सकता है और तुम फिर से इंसान बन सकते हो। सोनिया, आज मैं तुम्हारी वजह से उस श्राप से मुक्त हो गया हूँ। चलो तुम मेरे साथ मेरे महल चलो।
उसके बाद सोनिया राजकुमार सूर्या के साथ उसके महल की तरफ चल देती है। वो राजकुमार सोनिया को एक बहुत बड़े महल में लेकर जाता है।
सोनिया, आज से मेरी सारी संपत्ति पर तुम्हारा हक है, इसे अपना ही समझो।
फिर इस तरह सोनिया राजकुमार सूर्या के साथ खुशी खुशी रहने लगती है। सोनिया उस जादुई लहंगे को पहनकर बहुत ही सुंदर दिख रही थी। वहीं दूसरी तरफ सोनिया की बड़ी माँ और सायली को जब ये बात पता चलती है तब वो लोग बहुत ही गुस्सा होती हैं और सोनिया को लेने के लिए राजकुमार सूर्या के महल में आ जाती हैं।
क्यों रे सोनिया की बच्ची, तेरी इतनी हिम्मत कैसे हुई? तू मुझसे बिना पूछे यहाँ आकर रह रही है। जल्दी से घर चल, नहीं तो मार मार कर तेरी टांगे तोड़ दूंगी। हाँ माँ, इसकी हिम्मत तो देखो, भिखारी चली करोड़पति बनने के लिए।
सोनिया की बड़ी माँ जब सोनिया को डांट रही थी तभी वहाँ पर राजकुमार सूर्या आ जाता है और उनसे बोलता है,
तुम दोनों एक नंबर की लालची और धोखेबाज औरतें हो। तुम दोनों को सोनिया की खुशियां बर्दाश्त ही नहीं होती। तुम लोग अभी यहाँ से निकल जाओ, नहीं तो मैं पुलिस को बुला लूंगा। फिर पुलिस तुम्हें डंडे मार कर यहाँ से भगा देगी।
पुलिस का नाम सुनते ही दोनों माँ बेटी घबरा जाती हैं और वहाँ से भाग जाती हैं। उनके जाने के बाद राजकुमार सूर्या सोनिया से बोलता है,
सोनिया, मैंने जब से तुम्हें देखा है मैं तुमसे प्यार करने लगा हूँ। मैं तुम्हें अपनी रानी बनाना चाहता हूँ। Sonia, will you marry me?
Sonia भी राजकुमार को पसंद करती थी और वो शादी के लिए हाँ बोल देती है। फिर कुछ दिनों बाद राजकुमार सूर्या और सोनिया की शादी हो जाती है। अब सोनिया को किसी भी चीज की कोई कमी नहीं थी। फिर सोनिया राजकुमार के साथ हंसी खुशी रहने लगती है। अमित अपनी पत्नी सोनाक्षी और अपनी बेटी परी के साथ खुशी से अपना जीवन बिता रहा था।
वो बहुत ही खुशहाल परिवार था और एक दिन अमित अपने परिवार वालों के साथ बाजार से घर की ओर आ रहा था, जिस वजह से सोनाक्षी ने रोड पर ध्यान न देकर वो रोड पार करने लगती है कि तभी एक कार से उसका एक्सीडेंट हो जाता है, जिस वजह से सोनाक्षी की मौत हो गई और अमित अपनी बेटी की चिंता में रहने लगा। एक दिन अमित का एक दोस्त आया और उससे बोलता है,
अरे अमित भाई, अभी हमारी परी बेटी बच्ची है, उसको माँ के प्यार की जरूरत है। तुम दूसरी शादी क्यों नहीं कर लेते? अरे नहीं भाई, दूसरी शादी कैसे कर सकता हूँ मैं? क्या पता मेरी बेटी को वो अपनी बेटी के जैसा रखे या ना रखे। मैंने सुना है दूसरी माँ अपने बच्चों के साथ सौतेलापन दिखा देती है। अरे अमित भाई, तुम अपनी बच्ची को माँ का प्यार और बाप का प्यार अकेले नहीं दे सकते। मेरी मानो तो तुम अपनी बेटी के लिए दूसरी शादी कर लो, बाकी तुम्हारी मर्जी।
इतना कहकर अमित का दोस्त वहाँ से चला जाता है और अमित अपनी बेटी की तरफ देखकर दूसरी शादी का मन बना लेता है और अगले दिन दूसरी शादी करके शकुंतला को ले आता है और अपनी बेटी से कहता है,
बेटा परी, देखो ये तुम्हारी नई माँ आई है, आज से ये तुम्हारी देख रेख करेंगी, ठीक है?
मेरी नई माँ आई है, ये मुझे मेरी माँ की तरह प्यार देंगी ना?
हाँ मेरी बच्ची, मैं जरूर तुम्हें अपनी माँ से भी ज्यादा प्यार करूँगी।
इतना कहकर सब अपने अपने कमरे में चले जाते हैं। अब कुछ महीने बीत जाते हैं। धीरे धीरे करके शकुंतला अपना सौतेलापन दिखाना शुरू कर देती है। बेचारी परी एक तरफ माँ माँ करते हुए चिल्लाती है, लेकिन शकुंतला उससे पूरे घर का काम करवाती, कपड़े धुलवाती और बदले में उसे खूब मारती है। एक दिन परी अपने पिता से बोलती है, पापा पापा, नई माँ बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, वो मुझे बहुत मारती है, मुझे नहीं रहना इनके साथ पापा। इतने में शकुंतला वहाँ पर आ जाती है और परी उसको देखकर डर कर वहाँ से भाग जाती है। वहीं शकुंतला अमित से बोलती है,
अमित जी, मैं उसे कितना भी प्यार कर लूं, लेकिन इसने मुझे कभी भी अपनी माँ जैसा ही नहीं समझा और अपनी असली माँ को भूल भी नहीं पा रही है।
कोई बात नहीं शकुंतला, धीरे धीरे करके सब ठीक हो जाएगा।
और अब कुछ साल बीत जाते हैं। शकुंतला को एक बेटी होती है और अब शकुंतला का परी पर अत्याचार और ज्यादा बढ़ गया और धीरे धीरे करके कुछ साल और बीत गए। अब दोनों बहनें बड़ी हो गईं। वहीं दूसरी तरफ अमिताभ बहुत ही ज्यादा बीमार रहने लगा और एक दिन शकुंतला की पड़ोसन उसके पास आती है और उससे बोलती है,
अरे शकुंतला बहन, अब तो तेरी दोनों बेटियां जवान हो गई हैं, इनकी शादी क्यों नहीं करवा देती तू? अरे बहन, बड़ी वाली को तो छोड़, मैं अपनी जानवी की शादी बहुत ही अच्छे घर में करवाऊंगी, पर इतने पैसे लाऊं कहाँ से? अरे बहन, तू इतने पैसे खर्च ही क्यों करेगी? मेरी नजर में एक लड़का है विराट, और वो बहुत अमीर है, उसके साथ ही तू परी की शादी करवा दे। उम्र भी ज्यादा बड़ा है, लेकिन पैसा बहुत है, उसके दो बच्चे भी हैं, उन्हें संभाल लेगी तेरी परी। मैं तो कहती हूँ परी की शादी उससे ही करवा दे, और उससे जो पैसे मिलेंगे उससे तू अपना घर भी चला लेना और अपनी जानवी की शादी बहुत ही अच्छे से घर में भी कर देना। हाँ बहन, वैसे बात तो तू सही कह रही है, चल तू परी के लिए बात कर।
इतना कहकर पड़ोसन वहाँ से चली जाती है और परी की शादी विराट से तय हो जाती है। और कुछ दिन बाद परी की शादी विराट से करवा देती है, जिसकी उम्र 40 साल की थी और उसके दो बच्चे भी थे। वहीं दूसरी तरफ अपनी बेटी जानवी की शादी एक बहुत ही अमीर लड़के से करवाती है और दोनों को खुशी खुशी विदा कर देती है। और ये बात जब परी को पता चलती है तब वो अपनी माँ की फोटो लेकर फूट फूट कर रोने लगती है और रोते हुए बोलती है,
माँ देखो ना माँ, तुम्हारे जाने के बाद मेरी जिंदगी तबाह हो गई है। नई माँ आई तो कैसी, जिसने आज तक मुझे माँ का कभी प्यार ही नहीं दिया, और आज मेरी शादी। तो कहाँ चली गई माँ, अपने पास बुला ले मुझे।
तभी उसके छोटे छोटे दो बच्चे उसको माँ माँ पुकारते हुए उसके पास आते हैं और उन्हें देखकर वो अपने मन में सोचती है, परी अब से ये बच्चे तेरे हैं, चाहे तेरी शादी कहीं भी हुई हो, जो दुख तूने झेले हैं वो दुख इन बच्चों को मत होने देना। आज से तेरा यही घर और परिवार है। इतना कहकर परी उन बच्चों को गले लगाकर बहुत प्यार करने लगती है और ये सब देखकर विराट परी से बोलता है,
परी, मैं मानता हूँ तुम मुझसे शादी करने के लिए कभी हाँ नहीं करती, लेकिन तुमसे शादी करके इन बच्चों को एक माँ मिल गई। और प्लीज इनको अपने साथ माँ की तरह रखना, मैं तुमसे विनती करता हूँ।
आप चिंता मत कीजिए, आज से ये बच्चे मेरे हैं और मैं इन बच्चों को बहुत खुश रखूंगी। इन्हें कभी माँ की कमी का एहसास नहीं होने दूंगी, क्योंकि ये दुख मैंने झेला है। माँ का प्यार क्या होता है, ऐसा इनके साथ मैं बिल्कुल नहीं होने दूंगी। ऐसे ही 2 महीने बीत जाते हैं। वहीं शकुंतला बहुत ही ज्यादा बीमार हो जाती है। वो सोचती है कि
अब तो मैं खुद बीमार हो चुकी हूँ, मुझसे खुद की देखभाल तो नहीं हो पाती, मैं अमित जी की देखभाल कैसे करूँगी? ऐसा करती हूँ कि मैं जानवी बेटी के पास चली जाती हूँ, वो मेरी अपनी बेटी है, वो मेरी मदद जरूर करेगी।
थोड़ी देर बाद शकुंतला जानवी के पास जाती है। जानवी अपनी माँ की बात सुनते ही उस पर चिल्लाने लगती है और गुस्से में कहती है,
अरे माँ, मुझसे अपने सास ससुर ही नहीं संभलते, तुम लोगों को कहाँ से रखूंगी? निकल जाओ मेरे घर से, मैं तुम लोगों का बोझ नहीं उठा सकती।
ये सुनकर शकुंतला फूट फूट कर रोने लगती है और अपने घर पर वापस जाने लगती है। घर वापस जाते हुए वो अपनी दूसरी बेटी परी के बारे में सोच रही होती है कि उसने उसके साथ कितना बुरा किया। वो सोच ही रही होती है कि तेज धूप के कारण शकुंतला रोड पर ही बेहोश होकर गिर जाती है और एक कार के सामने गिर जाती है। और वो कार जब रुकती है तो उसमें से परी निकलकर बाहर आती है और अपनी माँ को देखती है। तो वो अपनी माँ को तुरंत अपनी कार में बैठा लेती है और घर ले जाती है और उनकी खूब सेवा करती है। और फिर शकुंतला के होश आने पर परी अपनी माँ से पूछती है,
अरे माँ, तुम रोड पर बेहोश कैसे हो सकती हो और तुम्हारी ये हालत किसने करी है? और पिताजी तो ठीक है ना बिल्कुल?
परी का इतना प्यार देखकर शकुंतला को बहुत पछतावा होता है और वो रोते हुए परी को वो सारी बातें बता देती है। उसके बाद परी अपने पिता को भी अपने घर ले आती है। परी अपने पति और बच्चों के साथ साथ अपने माता पिता का भी बहुत अच्छे से ख्याल रखती है और उसका ये प्यार देखकर शकुंतला रोते हुए परी से बोलती है,
बेटा परी, मैंने तेरे साथ कितना गलत किया, लेकिन तू आज भी मुझे अपनी सगी माँ से ज्यादा प्यार कर रही है। मुझे माफ कर दे बेटा, अगर कभी भी तूने मुझे अपनी माँ माना होगा तो प्लीज उस नाते मुझे माफ कर देना बेटा।
नहीं माँ, आप मुझसे माफी मत मांगिए, आपने मेरे साथ कुछ गलत नहीं किया।
विराट जी बहुत अच्छे इंसान हैं। मुझे बहुत अच्छा परिवार मिला है माँ, मैं बहुत खुश हूँ इनके साथ। और आप मुझसे माफी मांगकर मुझे शर्मिंदा मत कीजिए ना माँ। ये सब देखकर शकुंतला रोने लग जाती है और परी उसको माफ कर देती है और अब सब खुशी खुशी एक साथ रहने लगते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी ये कहानी? अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो इसे जरूर लाइक करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।